दोस्तों, अगर आप लोगों ने अपना Graduation कंप्लीट कर लिया है और आगे जाके आप bank me naukari करने का सोच रहे हो तो आज के इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Graduation karne ke bad bank me naukari kaise milegi। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग अपना Graduation कंप्लीट कर चुके हो या नहीं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya.com तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हैं। तो अब जान लेते हैं कि Graduation karne ke bad bank me naukari kaise मिलती है। दोस्तों, आपका Graduation पूरा हो जाने के बाद आप bank की नौकरी के लिए निकाली जा रही भर्ती में अप्लाई कर सकते हो। हमारे देश में समय समय पर ibps और एसबीआई के द्वारा विविध प्रकार की bank की नौकरी की भर्ती निकाली जाती है। आपको उस भर्ती में अपना फॉर्म भर के आवेदन करना होता है। उसके बाद आपकी एग्जाम होगी और एग्जाम में पास होने के बाद आपका इंटरव्यू होता है और इंटरव्यू में पास हो जाने के बाद आपको नौकरी मिल सकती है। तो इस तरह से आप bank की नौकरी पा सकते हो। ibps और एसबीआई के द्वारा निकली गई भर्तियों के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप गूगल में सर्च कर सकते हो या फिर रोजगार समाचारों में भी देख सकते हो। तो जैसे ही कोई भर्ती निकलती है और अगर आपका Graduation कंप्लीट है और आप bank me naukari करने का सोच रहे हो तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब जानते हैं क्या Graduation karne ke bad bank me naukari मिल सकती है या नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, Graduation karne ke बाद आपको bank की नौकरी मिल सकती है। इसके लिए आपको bank की तरफ से आने वाली भर्ती में अप्लाई करना होता है। और जानते हैं क्या 12th पास को bank me naukari मिलती है या नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, bank के द्वारा 12th पास करने वाले विद्यार्थियों को भी bank की नौकरी निकाली जाती है, जिसमें वो अप्लाई करके bank में जॉब पा सकते हैं। और अब जानते हैं कि bank की नौकरी पाने के लिए कौन सा एग्जाम देना होता है। तो bank की जॉब पाने के लिए आपको ibps और एसबीआई के द्वारा निकाली गई भर्तियों में अप्लाई करना होता है और फिर उसका एग्जाम देना होता है। एग्जाम पास करने के बाद, इंटरव्यू सेक्शन कंप्लीट करने के बाद आपको bank me naukari मिल जाती है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।